अगर आपको facebook के photos और videos को डाउनलोड करना है या अगर आपको facebook के photos और videos को google photos में अगर आपको transfer करना है तो ये video आपके लिए है। देखते रहिए mk authority. तो गाइस बात करते हैं यहाँ पर facebook के बारे में। यहाँ पर facebook में हमें हम photos और videos को Share करते हैं, बट वहाँ से डाउनलोड करना हमें थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हमें थर्ड पार्टी ऐप्स का काम लेना पड़ता है जो कि थोड़ा बहुत हेक्टिक काम होता है। अगर हम देखें यहाँ पर तो आप Facebook में का ही एक टूल है जिसे Facebook ने लॉन्च किया है। उसी टूल के हिसाब से आप अपने सारे photos और videos जो भी आपने Facebook में Share किया होगा वो सभी photos और videos आप Google photos में transfer कर सकते हैं। तो देखते रहिए इस video को जानने के लिए। आपको पहली बार आपको फर्स्टली जाना होगा अपने Facebook अकाउंट में, वहां पर सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाकर वहां पर आपको सेलेक्ट करना होगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी। वहां पर जाने के बाद आपको जाना होगा Facebook माई Facebook Information में। वहां पर जाने के बाद आपको लेफ्ट साइड में एक मेन्यू मिलेगा। वहां पर अंदर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा transfer a copy of photos और videos कहकर। वहां उस ऑप्शन के बाद अगर आप क्लिक करते हैं तो वहां पर जब आप व्यू का ऑप्शन क्लिक करेंगे तो वहां पर transfer जो है उसका पेज खुल जाएगा। transfer के पेज के बाद आपको एक मेन्यू खुलेगा। अगर वहां पर आपको google प्ले यानी कि जिस पर आप Share करना चाहते हैं Google photos, आपको उसे क्लिक करना होगा। जब आप वहां पर क्लिक करेंगे वहां पर आपको कंफर्म करना होगा Google photos यानी उसे Google photos ऐप को क्लिक करना होगा। उसे क्लिक करने के बाद अगर आपके Google photos में अगर पासवर्ड है तो पासवर्ड भी आप डाल दीजिए और इजीली ये सारे जो भी आपके photos और videos थे जो कि Facebook पे थे और आपको बहुत ही जरूरी थे वो सभी आपको Facebook में रहते हुए यानी Facebook में भी एक कॉपी रहेगा, उसी का जो कॉपी है वो कॉपी आपको Google photos में भी मिल जाएगा। तो ये है एक्चुअली पूरा transfer. आप जाइए प्रैक्टिकल वे में ट्राई कीजिए, जरूर होगा। तो गाइस देखने के बहुत बहुत शुक्रिया। ये था, अगर अगर ये Information, ये video और ये transfer डिटेल्स अगर आपको पसंद आए तो LIKE kijiye, SHARE kijiye और चैनल को SUBSCRIBE kijiye और mk authority को देखते रहिए। GoodBye, जय हिंद।
At, at, day and night. Day and night.